सो भाई जिसका हमें इंतजार था वो घड़ी आ चुकी है। बेसिकली ITR-1 का जो ऑनलाइन फॉर्म है, यानी कि ऑनलाइन Income Tax के पोर्टल पे आप ITR-1 अब भर सकते हो। एक्सेल यूटिलिटी में कैसे भरा जाता था इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी, आपने दोस्तों रेफर की भी की होगी, आई होप सो। सो अब ऑनलाइन अगर आपको ITR file करनी है, ITR-1 अपना भरना है ऑनलाइन Income Tax के पोर्टल पे, असेसमेंट ईयर 23-24, फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए, करंट असेसमेंट की बात कर रहा हूं, तो उसकी जो ऑनलाइन जो आप अवेलेबिलिटी है वो हो चुकी है। बहुत लोग मुझसे क्वेश्चन कर रहे थे, बहुत ज़्यादा कमेंट आए थे, फ़ोन कॉल्स आए थे, सर ऑनलाइन फॉर्म नहीं आ रहे हैं ITR-1 ITR-4 के। तो दोनों के दोनों फॉर्म्स अवेलेबल हो गए हैं, ITR-1 ITR-4। अब आप ऑनलाइन Income Tax के पोर्टल पर जाके भर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूँ कि अगर आपको ITR-1 भरनी है, अपनी ITR-1 आपको भरनी है, सैलरी की आपकी इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी से आपकी इनकम है, आपकी अदर सोर्स से इनकम है और आपकी एग्जेम्प्ट इनकम है, तो उस केस में आपकी ITR-1 भरी जाती है। सो कैसे भरी जाती है पूरा step complete by complete step आपको बताने जा रहा हूं। मात्र 10 मिनट का दोस्तों प्रोसेस है कंप्लीट। आपको वीडियो एंड तक जरूर देखनी है। मैं आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों कि वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि अगर आप एक भी स्टेप मिस कर देंगे तो आपका वीडियो देखना ही बेकार हो जाएगा, आप समझ सकते हैं। सो आशा करूंगा कि वीडियो को आप पूरा देखें। नमस्कार, मैं deepak baisla आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। गाइस चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले, आप उसे मिस ना करें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो प्लीज ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। हम उस पर देंगे आपको डेली फाइनेंस और टैक्सेशन से रिलेटेड की अपडेट आपको मिलती रहेगी उस पर टाइम टाइम। सो, अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। Income Tax के पोर्टल पे दोस्तों हमें लॉगिन करना है। जैसे आपको पता होगा ये हमारा डैशबोर्ड है, हमें लॉगिन करना है अपने लॉगिन क्रेडेंशियल से। और दोस्तों वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताने जा रहा हूं। हालांकि मैं ITR-1 यहाँ पे आपको फाइल करना सिखा जरूर रहा हूं, लेकिन आपको ये भी बोलूंगा कि अगर आपके ऊपर फॉर्म 16 एप्लीकेबल है सो अभी आप अपनी आईटीआर ना भरें। जैसे इस केस के अंदर मैं अभी आईटीआर जो भर रहा हूं, इस वाले केस के अंदर अभी फॉर्म 16 मेरे पास अवेलेबल तो नहीं है, लेकिन हाँ इसके ऊपर एप्लीकेबल भी नहीं होता as per income tax law के हिसाब से। तो इसलिए अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे लॉगिन करना है अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स के साथ। तो दोस्तों ये मैंने डाल दिया यहाँ पे आईडी पास आईडी डाल दिया है जो कि पैन नंबर होता है। अब यहाँ पे डालेंगे हम पासवर्ड, देन कंटिन्यू। तो दोस्तों ये हमारा खुल चुका है डैशबोर्ड पेज। हम अभी ITR-1 online कैसे भरी जाएगी, करंट असेसमेंट पूरा कंप्लीट आपको स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ। अब जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आईटीआर किसी की भी आपको भरनी हो, ITR-1 भरनी हो, ITR-4 भरनी हो, तो सबसे पहला काम आपको जो करना है, आपको सबसे पहले ई फाइल में जाके Income Tax रिटर्न में जाके अपना व्यू फॉर्म 26 AS जरूर, जिसका भी आप भर रहे हैं एज अ प्रोफेशनल हो, आप खुद भर रहे हो, तो अपना जो है फॉर्म 26 AS जरूर चेक कर ले कि क्या किसी ने आपका कोई टीडीएस तो नहीं काटा है, उसकी इंफॉर्मेशन आप सारी यहाँ पे देख सकते हैं। आप दोस्तों करंट असेसमेंट यहाँ पे सेलेक्ट करें, view as a HTML, view as a download and export as a PDF। तो जैसे आप इसको एक्सपोर्ट एज अ पीडीएफ करेंगे, देखिए ये मेरा यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है पूरा फॉर्म 26 AS, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा काम आपको करना है, आईटीआर भरने से पहले का काम है दोस्तों, जो कि बहुत ज्यादा है। यहाँ पे मैंने 26 AS तो देख लिया अपना। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने करना है सर्विसेज में जाके एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट आपको जरूर चेक करनी है। प्रोसीड करना है। प्रोसीड पे आप जाने के बाद आपको यहाँ पे ये जो है ऑप्शन खुलेंगे, तो आपने AIS पे क्लिक करना है और AIS के बाद आपने एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट AIS यहाँ पे आपने क्लिक करना है और उसके बाद इसको यहाँ पे डाउनलोड करना है। दोस्तों मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अब ये बात, अब जो मेन जो पॉइंट की बात है वो इसलिए है क्योंकि देखिए अभी तक आपका अगर एज आप एम्प्लॉयर हो तो आपके एम्प्लॉयर ने अभी तक मे भी हो सकता है कि अपनी टीडीएस की रिटर्न जो है, जिसकी लास्ट डेट इकतीस मई है, अभी तक अपनी टीडीएस की जो फोर्थ क्वार्टर की रिटर्न है उसने नहीं फाइल करी है। सो इसीलिए आपका जो फोर्थ क्वार्टर का टीडीएस है, आपकी सैलरी की इनकम है, आपकी किसी अदर सोर्स है, जैसे कि आपका किसी एफडी वगैरह पे इंटरेस्ट आया है, किसी और चीज पे कमीशन पे इंटरेस्ट, सॉरी कमीशन पे टीडीएस आया है, सो उसका जो टीडीएस है वो आपका टीडीएस रिटर्न जब जाएगी, जिसने आपका टीडीएस काटा है, जब वो टीडीएस रिटर्न फाइल कर देगा, जिसकी लास्ट डेट क्या है इकतीस मई, और आज हम इक्कीस मई में ये, ये वीडियो बना रहे हैं, सो आप समझ सकते हैं कि जब तक वो टीडीएस की रिटर्न जिसने आपका टीडीएस काटा है, या तो आपका एम्प्लॉयर है या किसी अदर सेक्शन के अंदर आपका टीडीएस कटा है, वो आपनी जो टीडीएस रिटर्न है फाइल नहीं कर देता, तब तक आपके फॉर्म 26 एएस में, AIS और TIS में आपको नहीं दिखेगा। तो दोस्तों ये आपने ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो गलती नहीं करनी है। अगर आपने अभी अपनी आईटीआर फाइल कर दी और आपका फोर्थ क्वार्टर का जो टीडीएस था वो रिफ्लेक्ट नहीं हुआ था, तो उस केस के अंदर हंड्रेड परसेंट, एक सौ दस परसेंट चांस है कि आपको Income Tax का नोटिस आ सकता है और आपकी जो रिटर्न है वो डिफेक्टिव रिटर्न हो जाएगी। इसका मतलब वो आपकी रिटर्न जो है नहीं मानी जाएगी और आपको दोबारा से उसके अगेंस्ट में रिप्लाई करना पड़ेगा और फिर ठीक करके आपको रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। तो ऐसी गलती ना करें, वेट कर ले। लेकिन जैसे इस केस के अंदर मेरा अभी फॉर्म सिक्सटीन अवेलेबल नहीं है, उसके ऊपर एप्लीकेबल भी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे आपको अपनी आईटीआर फाइल करनी है। करंट असेसमेंट की ITR-1, तो आपने दोस्तों जाना है ई फाइल में Income Tax रिटर्न और फाइल Income Tax रिटर्न। मुझे बहुत लोगों ने पूछा सर फॉर्म नहीं आया, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे current assessment year, then online mode select करेंगे, देन कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद दोस्तों स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैं स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे करता हूँ, आपने इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू करना है और अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है आपका फॉर्म, जो कि आपका ITR-1 हो सकता है, ITR-4 हो सकता है। तो ITR-1 मैंने सेलेक्ट करा है, then proceed with ITR-1। और आपसे उसके बाद ये तीन जो स्टेजेस में पूरा करना है, validate your returns, confirm return summary and verify and submit the return. उसके बाद करना है लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक। अब यहाँ पे दोस्तों आपके ऊपर जो भी सेक्शन एप्लीकेबल है, जो भी पॉइंट एप्लीकेबल है, आप इसलिए भरे ताकि आपकी एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा है या किसी अदर प्रोविजन में आप आते हो या कोई अदर है, तो आपने अकॉर्डिंगली अपने जो ज्यादातर केसेस के अंदर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से आपका ज्यादा है तो आप फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसको ओके करेंगे। अब ये सारे पॉइंट्स हमारे पास आगे ITR-1 का जो फॉर्म है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने वेरीफाई करनी है, ग्रॉस टोटल इनकम देखनी है, टोटल डिडक्शन, टैक्स पे और टोटल टैक्स लायबिलिटी। तो सबसे पहले हम आते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन में। तो यहाँ पे दोस्तों आपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन सारी चेक कर लेनी है कि जो, जो इन्फॉर्मेशन आपकी डली है। होपफुल ज्यादातर केस के अंदर ये सारा दोस्तों सेम होती है, ठीक है ना। आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका आधार नंबर, ये आपने वेरीफाई करना है, आपका एड्रेस और आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपने जो देखना है यहाँ पे नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट।
आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो, स्टेट गवर्नमेंट के, किसी अदर पीएसयू के, जैसे कि एनटीपीसी हो गया, कोल इंडिया लिमिटेड हो गया, अदर अदर पेंशनर वगैरह हो, या फिर ज़्यादातर केसेस के अंदर आप प्राइवेट अगर एम्प्लॉय हो तो आप अदर्स का यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सेक्शन 139(1 का ऑप्शन ही देखना है, क्योंकि आप रिटर्न फाइल कर रहे हो ड्यू डेट से पहले, क्योंकि जो ड्यू डेट है अभी इंडिविजुअल के केस में क्या है वो 31 जुलाई, तो हम आप इसको 21 मई को फाइल कर रहे हैं। उसके बाद नीचे आपको आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन पूछेगा कि आपको न्यू रिजिम में फाइल करना है कि ओल्ड रिजिम में फाइल करना है। तो ये आपने यहाँ पे नो सेलेक्ट करना है फॉर द टाइम बीइंग। उसके बाद आपने यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपका अकाउंट प्रॉपर, जो आपका बैंक अकाउंट नंबर है प्रॉपर वैलिडेट है और उसको यहाँ पे सेलेक्ट फॉर द रिफंड भी करना है। कोई और दूसरा अकाउंट ऐड करना चाहते हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसको आपने कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद दोस्तों हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब ग्रॉस टोटल इनकम जो हमें यहाँ पे मेंशन करनी है वो जरूरी है। तो इन सब की इन सब के लिए क्या करना है, ये सारे पॉइंट्स सैलरी की जो एग्जाम्पशन है बेसिकली आप इनको यहाँ पे फिलहाल अभी स्किप कर सकते हो और आप आगे जा सकते हो। तो जैसे ही मैं इसको स्किप करता हूँ तो ये मुझे लेके आ जाएगा अब जो मेन पॉइंट है, जो ध्यान से दोस्तों देखने वाला पॉइंट है कि अब यहाँ पे आपको डालनी है आपकी सैलरी की इनकम। तो दोस्तों ये आ गई आपकी इनकम फ्रॉम सैलरी, आपने करना है एडिट। अब यहाँ पे आपको अपनी सैलरी मेंशन करनी है कि आपकी सैलरी कितनी है, सैलरी एज पर सेक्शन 17(1। अगर आपके पास फॉर्म 16 है, अवेलेबल है, मैच कर रही है डिटेल, अवेलेबल का दोस्तों मेरा मतलब है कि फॉर्म 16, 26 AS, AIS, TS, ये चारों के चारों आपको आपस में मैच करने हैं। अगर आपकी सैलरी की इनकम है, एज अ एम्प्लॉय आप काम कर रहे हो, सैलरी पे टीडीएस आपका कटा है नहीं कटा है, फॉर्म 16 अवेलेबल है नहीं है, फिर भी आपको अपना AIS, form 26 AS और TIS सारा चेक करना है, उसके बाद ही आईटीआर भरनी है। मैं दोस्तों बार बार रिपीट कर रहा हूं क्योंकि पिछली बार काफी लोगों को नोटिस आए थे मिसमैच के चक्कर में। हालांकि पहली बार ये सब चीज लॉन्च हुई थी तो गवर्नमेंट ने उस बेसिस पे थोड़ा मतलब इतना ध्यान दिया नहीं इन सब चीजों पे, लेकिन अभी ये बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है। तो इसलिए आप ध्यान रखें कि आपका अगर टीडीएस कटा है, फॉर्म 16 अवेलेबल है, तो प्लीज उसको रीचेक कर लें अपने 26 AS से, AIS और TS से। तो यहाँ पे आपने सैलरी मेंशन करनी है जो आपकी सेक्शन 17(1 के हिसाब से आती है। सो ये हमने दोस्तों यहाँ पे सैलरी मेंशन कर दी है, ठीक है जी। उसके बाद आपने डिपेंड करता है कि अगर आपका कोई भी परक्विजिट वगैरह है तो वो आपने ध्यान रखना है, इसको आप डिलीट कर सकते हो, इसकी ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ध्यान रखिए कि अगर आपके अलाउंसेज वगैरह हैं, आपके सैलरी स्लिप है, फॉर्म 16 है, तो आप उनसे चीज देख, देख के कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों ये हमारे पास यहाँ पे नेट सैलरी आ गई और प्रोफेशनल टैक्स अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल है, सारी दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपकी फॉर्म 16 में होती है तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। अगर नहीं है, अगर फॉर्म 16 आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है, आपका एम्प्लॉयर नहीं देता है या आप उसके, आप उसके दायरे में नहीं आते हो तो आप उसको स्किप कर सकते हो, उसको दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैंने सेव कर दिया, तो मेरी यहाँ पे सैलरी की दोस्तों इनकम आ गई है। अब जो मेन पॉइंट यहाँ पे आता है हमारे पास क्या नेक्स्ट पॉइंट कि अगर आपकी कोई इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है तो दोस्तों अब यहाँ पे ऐड जब ऑप्शन पे जाएंगे तो आपने ध्यान रखना है कि आपके दो ऑप्शन हो सकते हैं। तो इसका मतलब या तो आपकी कोई रेंटल इनकम हो सकती है, आपकी जो आपकी प्रॉपर्टी आपने किराए पे दे रखी है तो आप उसकी यहाँ पे रेंटल इनकम में ऐड कर सकते हैं, या सेल्फ ऑक्यूपाइड है। सेल्फ ऑक्यूपाइड मतलब आपने कोई घर ले रखा है और उसके अगेंस्ट में आपने कोई लोन ले लिया, होम लोन ले लिया, तो उसको आप यहाँ पे सेल्फ ऑक्यूपाई करके भी दिखा सकते हो, क्योंकि दो लाख रुपए तक जो आप इंटरेस्ट पे करते हो, जो आपने होम लोन ले रखा है उसके ऊपर दो लाख रुपए तक एक साल के अंदर आप उसको यहाँ पे क्लेम कर सकते हो, उसको यहाँ पे दिखा सकते हो कि भाई मेरा दो लाख रुपए तक जो इंटरेस्ट मैंने पे किया होम लोन में एक साल में। अब इसकी इंफॉर्मेशन कैसे पता लगी, जिस भी बैंक से आपने लोन ले रखा है, एनबीएफसी से लोन ले रखा है, तो वो साल के एंड में आपको क्या देता है, एक लोन सर्टिफिकेशन लेटर देता है जी आपका भी इतना, इस साल आपने इतना प्रिंसिपल पे करा, इतना इंटरेस्ट पे करा। सो उस इंटरेस्ट का जो पोर्शन का अमाउंट है वो दो लाख रुपए तक आप अपनी as a self occupied house property जिसमें आप रहते हो उसमें आप दो लाख रुपए यहाँ पे दिखा सकते हो। और अगर आप इसको किराए पे आपने दे दिया, यानी कि आपने प्रॉपर्टी तो ले रखी है लेकिन आपने उसको किराए पे दे रखा है, तो आप उस किराए किराएदार से कितना किराया ले रहे हो, दस हज़ार रुपये महीना, बीस हज़ार रुपये महीना, तो उसको यहाँ पे आप दिखा सकते हो। अगर आपके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं है तो दोस्तों आप इसको सिंपली स्किप भी कर सकते हो, राइट। इसका मतलब जैसे मैं इस केस के अंदर अभी हमारी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कुछ नहीं ले रहा हूं, सिर्फ सैलरी की मैंने इनकम ली है, ठीक है जी। अब आता है income from other source. Income from other source अगर आपका कुछ है, जैसे कि आपका कोई बैंक से इंटरेस्ट है तो आपने यहाँ दोस्तों मेंशन करना जरूर, जो भी आपका होता है, ठीक है। उसके अलावा आपका कोई अदर इंटरेस्ट कुछ और एफडी या पोस्ट ऑफिस में आपने कुछ अमाउंट डिपॉजिट कर रखा है किसी स्कीम के अंदर, तो उसका आप यहाँ पे आप डाल सकते हैं। आपको कोई income tax रिफंड मिला था, उस पर इंटरेस्ट मिला था, वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। या कोई भी आपका इंटरेस्ट एक्रू हुआ है पीएफ के अंदर, ये मल्टीपल आपको ऑप्शंस दे रखे हैं कि अगर आपका कोई अदर सोर्स से इनकम है, फैमिली पेंशन आ रही है तो आप डाल सकते हैं, कोई अदर इनकम है, डिविडेंड की इनकम है, तो ये सब आप ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप करेंगे कंटिन्यू। दोस्तों जैसे इसको आप कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन देगा आपको दिखा देगा ग्रॉस टोटल इनकम मेरी इतनी हो गई है और मेरी एग्जेम्प्ट इनकम अगर आपकी कुछ है, जैसे आपकी एग्रीकल्चर इनकम है तो पांच हज़ार रुपये तक वो एग्जेम्प्ट होती है, तो आप यहाँ पे उसको मेंशन कर सकते हैं और इसको इजीली कंफर्म कर सकते हैं। तो जैसे मैंने अभी ये सेकंड पॉइंट कंप्लीट करा, ग्रॉस टोटल इनकम दिखाई, सैलरी में कितनी इनकम है, अदर सोर्स में कितनी इनकम है, अगर हाउस प्रॉपर्टी यानी कि आपने कोई रेंटल, आपकी प्रॉपर्टी आपने रेंटल दे रखी है, किराए पे आपने दे रखी है, कोई आपकी दुकान है, कोई आपकी जगह है, कोई लैंड है, तो उसका किराया आप यहाँ पे मेंशन करके अपनी इनकम उसको दिखा सकते हैं। अब डिडक्शंस वगैरह की बात करता हूँ, क्या कोई डिडक्शंस आपके केस में एप्लीकेबल है, तो आप अपने are you eligible for deduction for donation आपने पे कर रखी है उसके लिए एटी जी जी आपके ऊपर एप्लीकेबल आता है, उसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और एटी सी में अगर आपने कोई एल आई सी वगैरह पे कर रहे हो, मेडिक्लेम है एटी डी का, तो आप उसके लिए शेड्यूल रेफर कर सकते हो पूरा। एजुकेशन लोन ले रखा है या आपका सेविंग बैंक अकाउंट के अंदर कोई इंटरेस्ट है तो उसके भी यहाँ पे eligible to claim deduction yes, तो आप यहाँ डाल सकते हो। इसके लिए आपको एटी टी टी का शेड्यूल यहाँ पे भरना पड़ेगा। कोई अदर डिडक्शन है तो आप वो भी लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू कर सकते हो उसको। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप जो हमारे पास आता है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने बताया अभी कि इस वाले इस वाले पॉइंट के अंदर आपको डिडक्शन यहाँ पे मेंशन करनी है, राइट। तो डिडक्शन जैसे मैंने बताया इस केस के अंदर मैंने एटी टी टी का लिख रखा था अभी, यानी कि जो आपको मिली है कहाँ से, इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट। तो क्योंकि दस हज़ार रुपये तक का जो आपको इंटरेस्ट मिलता है सेविंग बैंक अकाउंट में, दस हज़ार रुपये तक किसी भी इंडिविजुअल इंडिविजुअल को, तो उसकी डिडक्शन आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हो। इसको आपने ऐड कर देना है। दोस्तों ऐड करने के बाद आपने जाना नेक्स्ट स्टेप पे, कंफर्म यहाँ पे आपने करना है। अब कंफर्म करने के बाद अब आता है हमारा नेक्स्ट स्टेप की टैक्सेस पेड। अगर आपका कुछ भी आपने टैक्सेस वगैरह यानी कि टीडीएस आपका कोई कटा है सैलरी पे, अदर देन सैलरी पे कटा है, जैसे कि टीडीएस अगर आपका फॉर्म कटता तो ऑब्वियसली फॉर्म 16 में आपके पास अवेलेबल होता, और अकॉर्डिंगली जैसे मैंने बताया, ध्यान दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि टीडीएस रिटर्न्स अभी तक फोर्थ क्वार्टर की नहीं गई है। इकतीस मई का वेट करें, फॉर्म 16 को चेक करें, प्रॉपर टीडीएस आ रहा है, ट्वेंटी सिक्स एस में आ रहा है, ए I S में आ रहा है, टी I S में आ रहा है। और उसके बाद अदर देन सैलरी के अलावा कहीं और टीडीएस कटा है, जैसे एफडी पे आपको कोई इंटरेस्ट मिल रहा है बैंक से, पोस्ट ऑफिस में वहां पे कुछ आपको टीडीएस आपका कट रहा है, या कुछ आपको कमीशन इनकम मिल रही है किसी और से जिसके ऊपर टीडीएस कट रहा है, तो वो सब इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं और अकॉर्डिंगली इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई आपने एडवांस टैक्स वगैरह, सेल्फ असेसमेंट वगैरह टैक्स वगैरह जमा कराया तो उसको भी रख सकते हैं। इसके अलावा इसको कंफर्म कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे इसको मैं कंफर्म करता हूं तो ये हमारे जो चार के चार स्टेप्स थे वो पूरे हो गए हैं। पांचवा है टोटल टैक्स लायबिलिटी, क्योंकि इस केस के अंदर क्या है, पांच लाख तक हमारी इनकम है, पांच लाख से इनकम हमारी कम है, तो उस केस में हमारा यहाँ पे जो टैक्स बनेगा बेसिकली, जैसे बारह हजार का टैक्स बना है चार लाख नब्बे हजार की इनकम पे, तो वो सारा का सारा एट्टी सेवन ए रिबेट के अंदर उसकी छूट मिल जाएगी, उसको एग्जाम्प्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि टैक्स नहीं बन रहा, पांच लाख रुपए तक की इनकम पे टैक्स तो बन रहा है, लेकिन लेकिन गवर्नमेंट ने एट्टी सेवन ए की रिबेट दे रखी है कि भैया बारह हजार का जो टैक्स बना है वो आपको देना नहीं है, वो आपको माफ कर दिया। इसलिए कहते हैं कि पांच लाख तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपने इसको कंफर्म करना है। अब कंफर्म करने के बाद ये हमारा पूरा जो है फॉर्म जिस जो डिटेल्स थी वो पूरी कंप्लीट हो चुकी है, इसको प्रोसीड करना है। प्रोसीड के बाद आप यहाँ पे इसकी समरी को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे इस केस में आ रहा है you have to you need not to pay, मतलब you need to make a payment of zero, that is mean आपका कोई भी टैक्स नहीं बना है। आप ग्रॉस टोटल इनकम चेक कर सकते हैं, टैक्स बना है वो देख सकते हैं। उसके बाद रिटर्न की समरी को आप प्रीव्यू कर सकते हैं। और देन लास्ट स्टेप हमारा दोस्तों, इसको वेरीफाई करने के बाद आपने यहाँ पे करना है proceed to preview. Proceed to preview आप देख सकते हैं कि हमारा ITR-1 का जो फॉर्म है वो सामने हमारे पास आ गया है। आपकी इनकम है सैलरी से पचास लाख रुपए तक की, हाउस प्रॉपर्टी से, अदर सोर्स से, एग्रीकल्चर अगर आपकी पाँच हज़ार की इनकम तो ITR-1 हमारा वहाँ एप्लीकेबल होता है।
अब दोस्तों यहाँ पे आपने करना है second last step, proceed to validation. तो ये आपको दिखा देगा अगर आपको कुछ एरर आता है, जैसे validation सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद आपने प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद जैसे कि आपको पता है कि आपको ई वेरीफाई करना है रिटर्न को, ई वेरीफाई नाउ करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दे देगा कि आप आधार से वेरीफाई करना चाहते हो या डीएससी के थ्रू या नेट बैंकिंग, मल्टीपल ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ पे आपने आधार का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, इसको कंटिन्यू करना है। तो जैसे इसको कंटिन्यू आप करेंगे तो आपका आधार पे जो आपका आधार से नंबर लिंक है उसके ऊपर आपका ओटीपी चला जाएगा और उस ओटीपी को आप जैसे ही यहाँ पे डालेंगे उसके बाद आपकी रिटर्न यहाँ पे सबमिट हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको बताया पूरा डिटेल प्रोसेस ITR-1 अगर आप online file कर रही हो तो उसको कैसे कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी, कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर इसका रिप्लाई करेगी। और इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ एक सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा। इसे दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसे वीडियो आपको टाइम टाइम पर मिलती रहे।